दुर्बुद्धि vinashyati यह पाठ विष्णु शर्मा की प्रसिद्ध पुस्तक पंचतंत्र से लिया गया है। इस पाठ में बताया गया है कि सही समय देखकर ही कुछ बोलना चाहिए और मित्रों की बात माननी चाहिए। तो इस पाठ में क्या हुआ था, इस बात को जानने के लिए चैप्टर की समरी पढ़ लेते हैं आज इंटरेस्टिंग तरीके से। तो पुराने समय में मगध देश में फुल्लोत्पल नाम का एक तालाब था। उस तालाब में दो हंस रहते थे। एक का नाम था संकट और दूसरे का नाम था विकट। उन दोनों हंसों के साथ एक कछुआ भी रहता था, जिसका नाम था कम्बुग्रीव। तीनों मित्र बड़े ही आराम से अपनी ज़िंदगी जी रहे थे, हँसते, गाते, खेलते। कुछ दिन बाद कुछ मछुआरे उस तालाब पर आए और कहने लगे, हम लोग कल मछलियों को और कछुओं आदि को मारेंगे। यह सुनकर कछुआ दोनों हंसों से बोला कि दोस्तों, क्या तुम दोनों ने मछुआरों की बात सुनी है? अब मैं क्या करूँ? तुम तो उड़कर चले जाओगे और मैं तो यहाँ फंस जाऊँगा। तो दोनों हंसने लगे कि सुबह जो उचित होगा वही करेंगे। तो कछुआ बोला, नहीं, ऐसा मत करो, मुझे बचाओ, कोई ऐसा उपाय करो कि मैं दूसरे तालाब में चला जाऊँ। तो दोनों हंसने लगे और कहने लगे कि अब हम इसमें क्या कर सकते हैं। तो कछुए ने एक उपाय निकाला और बोला कि मैं तुम दोनों के साथ आकाश के रास्ते से दूसरे स्थान पर चला जाऊंगा। ऐसा मैं सोचता हूँ, मैं ये काम करूँगा कि तुम्हारे साथ आकाश से उड़ करके चला जाऊंगा। तो दोनों हंस बड़े आश्चर्य के साथ बोलते हैं कि यह कैसे पॉसिबल है, कैसे संभव है। तो कछुआ बोलता है कि तुम दोनों एक लकड़ी के टुकड़े को अपनी चोंच में पकड़ लेना, मैं उस लकड़ी के टुकड़े के मध्य भाग को अपने मुंह से पकड़ लूँगा और दोनों जो है उस लकड़ी को दोनों ओर से पकड़ करके उड़ जाना। इस तरह से हम दूसरे तालाब में चले जाएंगे। इस पर हंस बोलते हैं कि यह उपाय तो ठीक लग रहा है, लेकिन यहाँ पर एक खतरा है। हमारे द्वारा ले जाए जाते हुए तुम्हें देख करके कुछ कहेंगे, लोग कुछ कहेंगे तो तुम उनकी बातों का उत्तर देते हो तो तुम निश्चित रूप से मर जाओगे, क्योंकि तुम्हारा मुंह खुल जाएगा और तुम नीचे गिर जाओगे और उनके द्वारा मारकर खा लिए जाओगे। तो इस पर कछुआ कहता है, क्या तुम्हें मैं पागल दिखता हूँ? मैं ऐसा कुछ भी नहीं करूँगा, मैं उत्तर बिल्कुल भी नहीं दे दूंगा और कुछ भी नहीं बोलूँगा। मुझे ले चलो, नहीं तो मछुआरे मुझे मार देंगे, इसलिए मैं जैसा बोलता हूँ वैसा ही करो। दोनों हंस लकड़ी के डंडे को दोनों तरफ से पकड़ करके उड़ जाते हैं और कछुआ उसे पकड़ते हुए आकाश में तीनों जो लोग जो हैं वो उड़ जाते हैं। रास्ते में लोगों ने देखा तो उनके पीछे दौड़ने लगते हैं। अरे यह तो महान आश्चर्य है, लोग कहते हैं कि दोस्तों के साथ एक कछुआ भी उड़ रहा है। कोई कहने लगा, यदि हाँ कछुआ नीचे गिर जाता है तो पका कर खा लूँगा। फिर एक आदमी बोला कि तालाब के किनारे जला कर के पका कर खाऊँगा। तो तीसरा बोला कि इसे तो मैं घर लेकर के जाकर खाऊँगा। इस पर कछुए को गुस्सा आ गया। उसने आव देखा ना ताव और फटाक से बोल दिया, तुम सब राख खा लो। बस फिर क्या था, उसी पल उसका मुंह जो था लकड़ी से छूटा और पृथ्वी पर वह गिर गया। ग्वालों ने, लोगों ने उसे मार करके खाया, पकाकर खा लिया। इसलिए कहा गया है कि भलाई चाहने वाले मित्रों के वचन या जो वो बात कहते हैं उसे खुश होकर के मान लेना चाहिए, नहीं तो क्या होता है कि लकड़ी से गिरे हुए दुष्ट बुद्धि कछुए के समान व्यक्ति नष्ट हो जाता है। इस कहानी से हमें शिक्षा क्या मिली कि हमें सही समय देखकर ही कुछ बोलना चाहिए, मूर्खों की तरह बिना समय देखे हमें कुछ नहीं बोलना चाहिए। इसी तरह के और वीडियोस के लिए चैनल पर जाकर के आप सभी वीडियोस देख सकते हो। Thank you for watching.